नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और इंग्लैंड के बीच चेन्नई में शुरू हुई चार मैचों की टेस्ट सीरीज अब अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच चुकी है। अब तक खेले गए तीन टेस्ट मैचों में भारत दो एक से आगे है और आखिरी मैच जीतकर सीरीज अपने नाम करना चाहेगा। वहीं विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने के लिहाज से भी भारत के लिए आखिरी टेस्ट बेहद अहम है। उसे किसी भी तरीके से मैच बचाना होगा, यानी जीत या ड्रॉ से कम कुछ भी नहीं। उधर इंग्लैंड की टीम भले ही टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के दौड़ से बाहर हो गई है, बावजूद इसके उसके पास मैच जीतकर सीरीज को ड्रॉ कराने और भारत का खेल खराब करने का मौका होगा। ऐसे में सीरीज का आखिरी मैच दोनों ही टीमों के लिए महत्वपूर्ण होगा और इसके लिए एक रोमांचक जंग जरूर देखने को मिलेगी। पिछले हफ्ते दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में पहली बार डे नाइट टेस्ट मैच खेला गया। भारत और इंग्लैंड के बीच खेला गया सीरीज का तीसरा टेस्ट मैच महज दो दिन में खत्म हो गया। गुलाबी गेंद से खेले गए मुकाबले में इंग्लैंड की टीम दोनों पारियों में मिलाकर एक सौ तिरानवे रन ही बना पाई। वहीं भारतीय टीम की पहली पारी 145 रनों पर ढेर हो गई थी। बावजूद इसके Team India ने मैच 10 विकेट से जीत लिया। लेकिन मैच खत्म होने के बाद इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटरों ने पिच को दोष देना शुरू कर दिया और उसकी जमकर आलोचना की। भारत चार टेस्ट मैचों की सीरीज में दो एक से आगे चल रहा है और जून में लॉर्ड्स में होने वाले आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में क्वालिफाई करने के लिए उसे अंतिम टेस्ट को सिर्फ ड्रॉ कराना होगा। भारतीय टीम तीन एक के फैसले से खुश होगी, लेकिन उसे नतीजा देने वाली टर्निंग पिच की जरूरत नहीं है। सीरीज का तीसरा टेस्ट मैच डे नाइट था, इसलिए उसका समय भी अलग था। अब एक बार फिर लाल गेंद से दिन में मुकाबला खेला जाएगा। हालांकि स्टेडियम एक बार वही है और पिच भी कमोबेश वैसी ही रहने की उम्मीद है। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में चौथा टेस्ट मैच चार मार्च से खेला जाना है। भारत और इंग्लैंड के बीच सीरीज का आखिरी मैच भी Ahmedabad के नए Narendra Modi stadium में ही होगा। हालांकि इस बार परिस्थितियां थोड़ी बदली हुई नजर आ सकती हैं। लाल गेंद से दिन में होने वाले इस मुकाबले के लिए टॉस भारतीय समय अनुसार सुबह नौ बजे होगा, जबकि मैच की पहली गेंद साढ़े नौ बजे से फेंकी जाएगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।